Hello everyone, good morning, नमस्कार। agriculture adda247 पर मैं Meenakshi Rathi आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सो गाइस, आज के क्लास में हम फिर से अपने शुगर केन के इम्पॉर्टेंट पेस्ट के बारे में पढ़ेंगे। पिछले क्लास में हम ऑलरेडी अर्ली शूट बोरर और टॉप बोरर के बारे में पढ़ चुके हैं। क्या कुछ इनमें डिफरेंस होता है, इनके, अगर इनका इन्फेस्टेशन हो तो प्लांट में क्या-क्या सिम्टम्स आपको दिखाई देते हैं, ये हम ऑलरेडी अपनी पिछली क्लास में कर चुके हैं। तो फर्दर इसमें ऐड करते हुए आज के हम इम्पॉर्टेंट इंसेक्ट पढ़ेंगे शुगर केन के बारे में। जो भी लोग हमारे साथ यहाँ पर नए जुड़ रहे हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुँचे। आप अड्डा की ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। अ, इस ऐप में आपको करंट अफेयर्स मिलेंगे, जॉब अलर्ट्स मिलेंगे, साथ ही साथ आप इसमें अपने सब्जेक्ट रिलेटेड क्विज भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो चलिए गाइस अपनी क्लास शुरू करते हैं। और क्लास, अ, शुरू करते से पहले जो है आपके बैचेस के बारे में बता देते हैं, है ना। तो आपका FCI Technical के दो बैचेस आपके पास अवेलेबल होंगे, प्री एंड मेंस, जिसमें प्री और मेंस दोनों का ही सिलेबस कवर किया जा रहा है। साथ ही साथ मेंस का अलग से बैच है, जिस बच्चे को लगता है मैथ्स इंग्लिश रीजनिंग मुझे ऑलरेडी आती है, they can opt for mains batch only and of course पैसा थोड़ा कम हो जाएगा भाई। एंड साथ साथ आप सभी लोगों के लिए खुशखबरी है, NABARD का जो आपका बैच है वो भी रिलीज हो गया है। 19 तारीख से आपकी क्लासेस शुरू है NABARD की। तो जो भी लोग NABARD के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं they can enroll in the batch. दूसरी तरफ मेरे महापैक आप देख रहे हैं, महापैक एक सब्सक्रिप्शन जैसा होता है, यानी कि एक बार आपने महापैक ले लिया उसके बाद आप किसी, अ, IBPSO की तैयारी कीजिए, RRB की कीजिए, FCI की कीजिए, NABARD की कीजिए, सभी क्लासेस आपको इसमें अवेलेबल होती हैं। ओके, सो ऑफर प्राइसेस यहाँ पर लिखे हुए हैं। आपका FCI Technical का बैच 2759 है, वहीं एग्रीकल्चर का बैच 7359 है। तो अब आपके इंसेक्ट से नहीं हो रहा है वेट, इसलिए कहता है मैम अपनी बकवास थोड़ी बंद करो और फटाफट से मेरे बारे में पूछो बच्चों से, है ना। सो, बताइए फटाफट से ये कौन सा इंसेक्ट है, विच इंसेक्ट इट इज। तो हमारा पहला क्वेश्चन एज यूजुअल आइडेंटिफिकेशन का होता है, राइट। तो फटाफट सेशन के साथ जुड़िए ताकि हमारी क्लास थोड़ी सी और इंटरेस्टिंग बन सके और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही साथ अगर आप लोगों को क्लास के एंड में क्लास पसंद आती है तो क्लास को लाइक करना ना भूलें। चलिए अब फटाफट से बताएँ ये कौन सा इंसेक्ट है। देखिए हम शुगरकेन के इंसेक्ट पेस्ट कर रहे हैं। ऑलरेडी हमने अर्ली टॉप बोरर और सॉरी अर्ली शूट बोरर और टॉप बोरर के बारे में पढ़ा था पिछली क्लास में। तो आज जो है हमारी टाइमिंग्स चेंज हो गई हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। एंड I guess मैं खुद ही उसको अपडेट करना भूल गई है ना, ऊपर मैंने 6 PM लिखा हुआ है। तो आप लोगों को ये चीज़ याद रखनी है। अब हमारा नया टाइम होगा एंड नया टाइम क्या होगा हमारा, नया टाइम होगा आपका 2:30 to 3 PM, ठीक है। 2:30 टू 3 पीएम जो है ये आपकी क्लासेस होंगी, जहां पर हम एलिमेंट्री entomology पढ़ने वाले हैं, यानी कि entomology के बारे में पढ़ने वाले हैं, राइट। तो ये कौन सा इंसेक्ट है, विच इंसेक्ट इट इज? ये शुगर केन का इंसेक्ट है जिसका नाम है sugarcane leaf hopper. Sugarcane leaf hopper है, शुगर केन टॉप बोरर नहीं है, ठीक है। शुगर केन टॉप बोरर हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ध्यान, धान या ध्यान, whatever, I guess I am not pronouncing it correctly. तो शुगर केन टॉप बोरर के बारे में हम पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं और शुगर केन टॉप बोरर जो है वाइट कलर का दिखाई देता है, साथ ही साथ उसके पास बहुत सारी मूछें अवेलेबल होती है, यानी कि उसके फेस पर बहुत सारे बाल होते हैं, ठीक है। तो वो शुगर केन टॉप बोरर होता है। ये क्या है? ये आपका शुगर केन लीफ हॉपर है। तो इसके जो विंग्स हैं ये काफ़ी ट्रांसपेरेंट होते हैं। ये विंग्स जो आप देख रहे हैं काफ़ी ट्रांसपेरेंट विंग्स होते हैं और इसका जो माउथ पार्ट है आगे की तरफ रोस्ट्रम यानी कि बीक में चेंज हो चुका होता है, ठीक है। तो बहुत ही, अ, नुकीला चोचीला टाइप ऑफ माउथ पार्ट इसका होता है। तो ये क्या है? ये शुगरकेन लीफ हॉपर है, ठीक है। आइए और बहुत कुछ जानते हैं शुगरकेन लीफ हॉपर के बारे में, क्या कुछ ये, अ, अपने अंदर समाये बैठा है। तो शुगरकेन लीफ हॉपर के साइंटिफिक नेम की अगर हम बात करें तो इसका साइंटिफिक नेम क्या है? एरियास विटेला, काइलो इन्फस्केटेलिस, पायरिला परप्यूसिला या फिर पेक्टिनोफोरा गॉसिपेला। तो शुगरकेन लीफ हॉपर का साइंटिफिक नेम क्या है? शुगरकेन लीफ हॉपर का साइंटिफिक नेम है पेक्टिनोफोरा गॉसिपेला, सॉरी पायरिलिडा परप्यूसिला। देखो मैम भी कंफ्यूज हो जाती है तुम्हारे साथ साथ, ठीक है। पायरिला परप्यूसिला जो है इसका साइंटिफिक नेम है, ठीक है, पीपी। तो Pyrilla perpusilla which is called as sugarcane leaf hopper, ठीक है। तो साइंटिफिक नेम आपको जो है याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा है, फैमिली uh, क्या है आपकी लीफ हॉपर की? From which family this leaf hopper belongs? Hoppers कौन सी फैमिली से आते हैं? लोफोपिडी फैमिली से, गैलिचिडी फैमिली से, पायरिलिडी फैमिली से या फिर नॉक्टुडी फैमिली से? इनमें से किस फैमिली से ये बिलोंग करता है? शुगरकेन लीफ हॉपर पायरिला परप्यूसिला किस फैमिली से बिलोंग करता है? So the family of this insect is Lophopidae, ठीक है, लोफोपिडी फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक। तो लीफ हॉपर जो है आपका बड़ा ही लोफर इंसान है। क्या है? बड़ा ही लोफर इंसान है, ठीक है। लोफर किन्हें कहते हैं? जो पढ़ाई लिखाई नहीं करते ना, इधर उधर टफरियां मारते हैं, है ना, उनको लोफर कहते हैं। तो शुगरकेन लीफ हॉपर बड़ा ही लोफर इंसान है, इसीलिए वो लोपिडी, लोफोपिडी फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक है। तो ए जो है आपका आंसर होगा विच इज लोफोपिडी फैमिली।
Then next is identification mark. कैसे हम इस इंसेक्ट को पहचानेंगे, है ना। तो पहचानने के लिए आप देखेंगे कि इसका जो कलर होता है वो स्ट्रॉ शेप का होता है। स्ट्रॉ शेप मतलब भूसा, है ना। जब आप, अ, गेहूं को काटते हैं, हार्वेस्ट करते हैं, उसके बाद जो भूसा होता है ऐसे कलर का जो है ये आपको दिखाई देता है। So it is of straw coloured. दो पेयर ऑफ विंग्स इसमें प्रेजेंट है which are folded like a roof, यानी कि दोनों पेयर ऑफ जो विंग्स हैं वो किस तरीके से फोल्ड होते हैं, वो इस तरीके से फोल्ड होते हैं, थोड़े टिल्टेड फोल्ड होते हैं, जैसे रूफ बनाते हैं हम, है ना। हम सभी लोग बचपन में ड्राइंग करते थे ना, ऐसा घर बनाते थे, सभी लोग ऐसा घर बनाते थे ना बचपन में। तो ये वाली पोजीशन रहती है इसके विंग्स की, ऐसे टिल्टेड टाइप्स रहती है, रूफ लाइक जो है इसके विंग्स क्लोज होते हैं। And head is prominently drawn, और हेड जो है इसका प्रोमिनेंटली दिखाई देता है, रोस्ट्रम जो है उसमें दिखाई देता है। रोस्ट्रम यानी कि बीक लाइक स्ट्रक्चर। अगर आप लोगों ने पहले मॉर्फोलॉजी की क्लास पढ़ी होगी तो ये आपको पता होगा, बीक लाइक स्ट्रक्चर होता है रोस्ट्रम, जिसकी हेल्प से ये पियर्स करता है, सक करता है, टिश्यू को डैमेज करता है, है ना। तो बीक लाइक स्ट्रक्चर इसमें दिखाई देगा। और सबसे बड़ी बात यह है टेंट लाइक या रूफ लाइक जो है इसके विंग्स क्लोज होते हैं, ठीक है। तो ये इसके आइडेंटिफिकेशन मार्क्स हैं। फिर हम चलते हैं life cycle of Pyralidae, Pyrilla perpusilla. Pyrilla perpusilla की लाइफ साइकिल लगभग लगभग कितने दिनों में खत्म हो जाती है? वन मंथ, टू मंथ, सिक्स मंथ और एक साल। कितने दिन लगते हैं पायरिला की पूरी लाइफ साइकिल कंप्लीट होने में? So it is one month, two month, six months और एक साल, पूरा एक साल। तो लाइफ साइकिल कंप्लीट होने में बच्चों इसके लगते हैं दो महीने। दो महीने में ये अपनी एक लाइफ साइकिल पूरी कर लेता है। सभी की एक ही लाइफ होती है तो सभी को एक ही लाइफ साइकिल पूरी करनी होती है, यानी कि उसके बाद ये मर जाता है, इसकी प्रोजनी जो है वो बची रहती है। तो लगभग लगभग जो है ये तीन से चार जनरेशन्स दे देता है आपको, तीन से चार जनरेशन्स दे देता है एक साल में, वन ईयर में, ठीक है। तो एक साल में ये तीन से चार जनरेशन प्रोड्यूस कर देता है ना। जैसे हम हैं, हम पूरे लाइफ टाइम में तीन जनरेशन मुश्किल से देख पाते हैं, अपने पोते पोती को हम मुश्किल से ही देख पाएंगे, है ना। तो हमारे पेरेंट्स तो फिर भी उनकी वो बातें, जल्दी जल्दी शादी हुई थी, जल्दी जल्दी बच्चे कर लेते, तो they are easily see three and four generation, but we can not see three and four generation. लेकिन इसकी जनरेशन आप ज़रूर देख पाएंगे क्योंकि इसकी पूरी लाइफ साइकिल ही दो महीने की है। एक साल में ये तीन से चार जनरेशन तक प्रोड्यूस कर लेता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं हम।
At which stage of pyrilla infects the crop? Crop में कौन सी स्टेज जो है इन्फेस्ट करती है, यानी कि क्रॉप पर कौन सी कौन सी स्टेज है जो फीड करती है? एडल्ट फीड करता है या निम्फ फीड, फीड करता है, या दोनों ही फीड करते हैं, या इनमें से कोई भी स्टेज जो है क्रॉप पर फीड नहीं करती है। क्रॉप के स्पेसिफिक हम देखें तो क्रॉप में जो एडल्ट है वो आके इन्फेस्टेशन करता है, खाना खाना शुरू करता है, लीफ को खाना शुरू करता है, या निम्फ ऐसा करता है, या बोथ, या फिर नन। तो पायरिला जो है शुगर केन में किस स्टेज पर जो है इन्फेस्ट करता है? Adult stage, nymph stage, both and none of the above. So the answer is both, यानी कि पायरिला लीफ होपर्स की दोनों ही स्टेजेस, बच्चा एंड बड़ा, ठीक है, निम्फ एंड एडल्ट दोनों ही स्टेजेस जो है क्रॉप पर फीड करती हैं। So the answer will be both, adult plus nymph. Damage caused by leaf hopper, leaf hopper से किस तरीके के डैमेज आपको दिखाई देते हैं? डेड हर्ट्स बनते हैं, डेड हर्ट्स के साथ साथ फाउल स्मेल आपको देखने को मिलती है, ड्राइड एंड स्टिकी अपीयरेंस आपको प्लांट पर देखने को मिलती है, या फिर ये सभी सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, ऑल ऑफ द अबव। तो देखिए लीफ हॉपर्स जो है हनी ड्यू सिक्रेशन करते हैं, यानी कि आ, एक चिपचिपा कलर पदार्थ निकालते हैं, हनी ड्यू सिक्रेशन, ठीक है। तो ये हनी ड्यू सिक्रेशन क्या है? चिपचिपा पदार्थ है जो ये इंसेक्ट प्रोड्यूस करता है। इस हनी ड्यू सिक्रेशन पर क्या होता है? फंगस डेवलप होती है, ठीक है। और ये फंगस कैसी होती है? ब्लैक कलर की होती है, ठीक है। तो ये ब्लैक कलर की फंगस जो है पूरे प्लांट की लीफ पर ऐसे कवर कर लेती है, जिसकी वजह से फोटोसिंथेसिस फोटोसिंथेसिस जो है वो डाउन चला जाता है, कम हो जाता है, ठीक है। तो लीफ होपर की वजह से आपको ड्राइड एंड स्टिकी अपीयरेंस दिखाई देगी, यानी कि ऑफकोर्स प्लांट सूखेगा क्योंकि सेल सैप पर सक करता है, साथ ही साथ ये हनी ड्यू सिक्रेशन करता है, तो ब्लैक स्टिकी अपीयरेंस आपको प्लांट पर दिखाई देगी। सो आंसर इज सी, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसके मैनेजमेंट कैसे करें? तो मैनेजमेंट के लिए काफ़ी सारे स्टेप्स हैं, कैसे कैसे हम इसकी मैनेजमेंट कर सकते हैं। First is cultural practices. First is cultural practices for promoting destruction of the trash after harvesting. Harvesting के बाद जो बाकी का बचा हुआ मटेरियल है उसको आप डिस्ट्रॉय कर दीजिए ताकि उसमें ये हार्बर ना करे और नेक्स्ट सीजन की क्रॉप पर इफेक्ट ना डाले, ठीक है। Selection of the tolerant variety, यानी कि जो वेराइटीज टॉलरेंट है इस पर्टिकुलर इंसेक्ट के, हम उन्हीं का सिलेक्शन करें, स्पेशली उन एरियाज में जहां पर इसका इन्फेस्टेशन ज़्यादा होता है, तो टॉलरेंट वेराइटीज़ को सेलेक्ट करते हैं।
ठीक है, mechanically we can collect and destroy, है ना। वैसे तो it is very much, uh, like illogical, ठीक है, तो लेकिन ये हर इंसेक्ट के लिए पॉसिबल है। आप जो भी आपकी ट्विग है, ब्रांच है, प्लांट है, उन पे जो भी आपके एग्स आपको दिख रहे हैं, है ना, तो उनको हम वहाँ से कलेक्ट करके डिस्ट्रॉय कर दें ताकि इसकी पॉपुलेशन जो है ऑलरेडी रिड्यूस हो जाए। लेकिन इट इज़ नॉट फिजिबल। अगर किसी के पास 10 एकड़ की लैंड है तो वो कलेक्शन एंड डिस्ट्रक्शन नहीं कर सकता भाई। ये काम कौन कर सकता है? केवल वही कर सकता है जिसके पास 1-2 एकड़ की ज़मीन है, है ना। उसके बाद इसमें, अ, टेट्रास्टाइकस पायरिलेडी, अ, पायरिले को यूज़ कर सकते हैं और ये जो है लैपिडोप्टेरन पैरासाइट है, ठीक है, it is a lepidopteran parasite. साथ ही साथ एपी, एप्रिकेनिया, अ, मेलानोल्यूका का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, ठीक है। एप्रिकेनिया मेलानोल्यूका भी जो है इसकी पॉपुलेशन को नीचे करके रखेगी, सप्रेस करके रखेगी, ठीक है। साथ ही साथ इसमें फोलियर स्प्रे भी किया जा सकता है एंडोसल्फान एंड मैलाथियोन का। तो बहुत सारे कल्चरल, अ, प्रैक्टिसेस हैं, मैकेनिकल प्रैक्टिसेस हैं, केमिकल प्रैक्टिसेस हैं जिनको एक साथ यूज़ करके हम इस इंसेक्ट को इसकी इन्फेस्टेशन लेवल से नीचे लेकर आ सकते हैं, राइट। चलिए अगला इंसेक्ट कौन सा है हमारा, फटाफट से पहचानने की ज़रूरत ही नहीं है, मैम ने ऑलरेडी नाम लिख दिया है। So this insect is white grub. ये इंसेक्ट क्या है? वाइट ग्रब है और ये भी जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट इंसेक्ट है आपके शुगरकेन का, ठीक है, white grub. Then scientific name of the white grub, अगर हम देखें scientific name of white grub क्या होगा, सब उल्टा पुल्टा आ गया भाई इसमें तो। सो, uh, वाइट ग्रब का जो साइंटिफिक नेम है, uh, एपिकार्निया बच्चे आपके, uh, this is another insect which feeds on this insect, okay. Yes Digvijay, endosulfan ban है, लेकिन आपकी बुक्स में अभी तक एंडोसल्फान दिया हुआ है, ये अपडेट नहीं हुआ है, इसीलिए आपको मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस में एंडोसल्फान, अ, जो है लिखा हुआ मिल जाएगा। लेकिन, अ, रिसेंटली, रिसेंटली भी नहीं, एक्चुअली काफ़ी साल हो गए हैं एंडोसल्फान बैन हो चुका है, in fields you can not use it. तो एंडोसल्फान के साथ मैलाथियोन, तो आप मैलाथियोन का यूज़ कर सकते हैं। गुड आफ्टरनून कंवर प्रभात प्रधान, ओके। चलिए साइंटिफिक नेम क्या है व्हाइट ग्रब का? साइंटिफिक नेम है इसका होलोट्राइका, ठीक है, होलोट्राइका सिराटा एंड होलोट्राइका कॉन्सेंगुइना दोनों ही इसी के नाम है, ठीक है। तो होलोट्राइका हमें याद रखना है, होलोट्राइका सेराटा एंड होलोट्राइका कॉन्सेंगुइना दोनों ही आपके व्हाइट ग्रब्स के नेम है। जनरा सेम है, स्पीशीज अलग-अलग हैं और दोनों ही स्पीशीज शुगर केन पर इन्फेस्ट करती हैं, यानी शुगर केन को विजिट करती हैं, ठीक है। चलिए अगला है हमारा क्वेश्चन, फैमिली से रिलेटेड। तो आपके वाइट ग्रब की फैमिली कौन सी होती है? तो आपकी वाइट ग्रब की फैमिली है स्कैराबिडी फैमिली। किस फैमिली से बिलोंग करता है? स्कैराबिडी फैमिली से बिलोंग करता है। हमने पीछे देखा था, uh, which insect we did in the last one, ठीक है, तो sugarcane leaf hopper, sugarcane leaf hopper की फैमिली क्या थी? लोफोपिडी फैमिली है ना, लोफर की फैमिली से बिलोंग कर रहा था। अब ये थोड़ा सेंसिबल बंदा है, इसकी फैमिली क्या है? स्कैराबिडी फैमिली है, ठीक है। तो व्हाइट ग्रब की फैमिली है स्कैराबिडी फैमिली। देन ऑर्डर, देखिए ग्रब्स की बात हो रही है, है ना, तो अब बताइए व्हाइट ग्रब का ऑर्डर क्या होगा? ये क्वेश्चन मैं नहीं बताने वाली हूँ, ये आप बताने वाले हैं। व्हाइट ग्रब का ऑर्डर क्या होगा? आइसोप्ट्रा, थाइसिनोप्ट्रा, कॉलियोप्ट्रा या फिर लेपिडोप्ट्रा? व्हाइट ग्रब किस ऑर्डर से बिलोंग करेगा? <coughs> फटाफट से आंसर दीजिए। व्हाइट ग्रब किस ऑर्डर से बिलोंग करेगा? So it belongs to Coleoptera order. Coleoptera order से बिलोंग करेगा। देखिए ग्रब्स कहाँ होते हैं? कोलियोप्ट्रा में ही होते हैं भैया। लेपिडोप्ट्रा की बात हो रही होती तो यहाँ पर लार्वे या कैटरपिलर लिखा होता है ना, तो, आ, ग्रब्स, अ, जो है कोलियोप्ट्रा ऑर्डर में होते हैं ना, बिटल्स एंड विविल्स। चलिए, होलोट्राइका किस पर फीड करता है? ये प्लांट की स्टेम पर फीड करता है, प्लांट्स के रूट्स पर फीड करता है, प्लांट के लीव्स पर फीड करता है, या फिर इनमें से किसी पार्ट पर भी फीड नहीं करता है। तो व्हाइट ग्रब यानी कि होलोट्राइका इनमें से किस प्लांट पार्ट पर फीड करता है? So your Holotricha, uh, feeds on the roots, ठीक है, ये रूट्स पर फीड करता है, यानी कि रूट्स को काट खाता है, जिसकी वजह से ऑफ कोर्स प्लांट को न्यूट्रिशन नहीं मिलता, न्यूट्रिशन एब्जॉर्प्शन कम हो जाता है, वाटर एब्जॉर्प्शन कम हो जाता है और प्लांट स्टार्व करता है, यानी कि प्लांट बेचारा भूखा ही रह जाता है। So Holotricha feeds on the roots of the plant. Then these white grubs are active during which season? किस सीजन में व्हाइट ग्रब सबसे ज्यादा एक्टिव होते हैं और, अ, एक्टिवली जो है फीड करते हैं क्रॉप पर? मॉनसून, समर, विंटर और ऑटमन। किस सीजन में आपके व्हाइट ग्रब्स जो हैं सबसे ज़्यादा एक्टिव होते हैं? सो ये जो है सबसे ज़्यादा एक्टिव होते हैं आपके मॉनसून सीजन में, जो कि अभी चल रहा है, यानी कि बारिश के सीजन में जो है, अ, मिट्टी सॉफ्ट हो जाती है, they can easily bore into the ground, they can cut the, uh, your roots and जिसकी वजह से प्लांट को सफ़र करना पड़ता है, राइट। तो मॉनसून सीजन में ये जो है सबसे ज़्यादा एक्टिव होते हैं। A will be the answer.
Cultural practices to control pest, इस पेस्ट को कंट्रोल, वाइट, अ, ग्रब को कंट्रोल करने के लिए कौन से कल्चरल प्रैक्टिसेस का आप इस्तेमाल कर सकते हैं? डीप प्लॉइंग का कर सकते हैं, सन ड्राइड का कर सकते हैं, अर्ली मैच्योरिटी वेराइटी का कर सकते हैं, या फिर A and C. Which one option you will find the correct one to control the pest? तो इस पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए डीप प्लॉइंग का इस्तेमाल किया जाएगा, क्योंकि देखिए पेस्ट जो है रूट्स पर फीड कर रहा है, यानी कि वो सॉइल में रहता है। सिंपल सी बात है, सॉइल में है तो आप जब डीप प्लॉइंग करेंगे तो डीपर लेयर से ये ग्रब जो है बाहर की तरफ, सन की तरफ आ जाएगा और मर जाएगा, है ना। तो इसकी कंट्रोल के लिए डीप प्लॉइंग जो है बहुत ही ज़रूरी है। अगला क्वेश्चन करते हैं, chemical control of the pest. Chemical control कैसे करेंगे हम इस पेस्ट का? तो इसका केमिकल कंट्रोल हम बच्चों फोरेट का यूज करके करेंगे। Phorate can be used to control your pyrilla. Pyrilla के कंट्रोल के लिए, ग्रब के कंट्रोल के लिए फोरेट का इस्तेमाल किया जा सकता है, जो कि फरोज में डाला जाता है ना। जहां आपके प्लांट लगे हैं वहां फरोज में दोनों साइड जो है आप फोरेट की डस्टिंग कर दीजिए। आठ से दस किलो, आठ से दस किलो प्रति एकड़ जो है इसकी डोसेज होती है। आठ से दस किलो, अ, एकड़, अ, केजी पर एकड़ के हिसाब से जो है आपको इसकी डोसेज रखनी है, किसकी? फोरेट की, ठीक है। चलिए, और क्या क्या प्रैक्टिसेस एंड मैनेजमेंट सिस्टम है? देखिए ये मैंने आपको केमिकल कंट्रोल ऑलरेडी बता दिया है, प्लॉइंग ऑलरेडी बता दिया है। साथ ही साथ इसमें आप जैसे नीम, सुबबूल, drumsticks, as the beetle emerges, आप जो है इनका, uh, इस्तेमाल कर सकते हैं, है ना। और साथ ही साथ आप इसमें, uh, जो है, uh, लाइट ट्रैप्स का भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो केमिकल्स के साथ साथ आप इसमें इन चीज़ों का भी यूज़ कर सकते हैं, साथ ही साथ लाइट ट्रैप का भी यूज़ कर सकते हैं। So that's all for today. आज की क्लास में हमने दो इंसेक्ट फटाफट से कंप्लीट कर लिए हैं, which is white grub and your leaf hoppers, which two are the important pests of sugarcane. तो सभी बच्चों के लिए फिर से एक बारी आपका जो है NABARD का बैच शुरू हो गया है। I will show you. And जो भी बच्चे NABARD को हिट कर रहे हैं they can, uh, start the preparation with us, वो अपनी प्रिपरेशन जो है स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे ही आप अड्डा 24/7 की साइट पर जाते हैं, साइट इस तरीके की दिखती है। यहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं NABARD, राइट। जैसे ही एंटर करेंगे आपको देखिए NABARD के जो है बैचेस दिखाई देंगे और इन बैचेस में जो है आपको बहुत सारे मेरिट सिलेक्शन वाले हैं, एग्रीकल्चर वाले हैं, ईएसआई वाले हैं। तो जिस बैच से आप बिलोंग करते हैं, जो आपके सब्जेक्ट हैं, वो आपको चूज़ करने हैं, ठीक है। ऑफर प्राइस यहाँ पर आपको दिख रहा होगा थर्टीन थाउजेंड जो है इसका ऑफर प्राइस रहेगा। लेकिन जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो विंडो पॉपअप होती है इसमें आप टाइप करेंगे वाई फोर फोर एट और एंटर करेंगे, तो जैसे ही वाई फोर फोर एट लगाएंगे तो इसका प्राइस जो है रिड्यूस होकर क्या हो जाएगा, थ्री थाउजेंड के आसपास हो जाएगा, टू नाइन नाइन एट, ठीक है। तो three thousand is not that one can not afford and I think Adda is one of the education institute जो बहुत ही अफोर्डेबल एजुकेशन प्रोवाइड करता है। तो आज जो भी बच्चे NABARD के लिए तैयारी कर रहे हैं they can enroll the batch. साथ ही साथ अगर आप एग्रीकल्चर के स्टूडेंट हैं, आपको सारे ही एग्जाम देने हैं, NABARD भी देना है, आरआरबी भी देना है, आईबीपीएस भी देना है, ऐसे बच्चों के लिए एग्रीकल्चर महापैक है जिसमें उनको सारी क्लासेस जो है अवेलेबल हो जाती है with e test and mock test. तो आप उसके लिए भी जो है एनरोल कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अपनी अगली क्लास में। गुड बाय बच्चों, टेक केयर और खूब सारा पढ़िए और पढ़ाते रहिए।